कि ये तो आप निंटीस कुमार जी से पूछिये के मुखंथरी बनाएंगे कि ने बनाएगे जबी पिरधान मंध्री पहत कई वहकंषी नहीं है इस्टेस में डेश में आज के तारीक हो वलीडर आए नमस्कार आप देख रहे हैं लाइब सिटी में हूम आपके साथ सौरवराज 2023 में बिहार में क्या होगा मेरे साथ बात करने के लिए कि इंद्रियमंति पशुपति कुमार पारस हैं आपको नए साल की बहुत-बहुत बढ़ाई लेकिन बिहार में क्या होगा दिखिए नव बर्स सबसे पहले तो दोजारतेस का आज नव बर्स है नव बर्स के सुब अफसर पर मैं पूरे देश वासियों को अपनी ओर से हार्दिक सुब कामनाय भक्त करता हूं और इस वासे प्रातना करता हूं कि अपनी देश की जिदने भी लोग है सुख सामती से सब लोग रहे हैं दूसरी बात है आज रामाचंदर पास्मांजी का जनम दीन है पर शच्ठमा जनम décीन है वह हम से छोटे थे हम तीन भाई थे बड़े भया भी नहीं रहे राम तेंदर पास्वाजीर नहीं रहे और लगातार वह दो हजार इसवी से लेकर के लगातार चार बार लोग सभा के सदस रहे को काफ़ी मिर्दुभास्री वक्ति थे सदे भंस्ते रहते थे पहले इस कोठी म में भी लोग ही रहते थे इसलिए मैं इसको ठीको छोड़ा नहीं नहीं आज हम लोग के बीच में नहीं है इस वर से हमारी प्राथना है जहां कहीं भी उनकी आत्मा हो उनकी आत्मा को भगवान सुख सांती परदान करें दोहजार तेश में ऐसा लग रहा है कि विहार में पीजेपी नरेंदर मोदी को हराने की बात कर रहा है वीजेपी कहां से बोले है पी जैपी वर नरेंद्र मोधी को नितीज कुमार हराणे कि बात कर रहा है है। अधर कोई लिडर है उतना सरमान लिडर , पुरे 20 में प्रवस्ष्ष्ष नेतहाए हुआ जाता है। अधर की तारीकमाइ्ड मत्दिक जी विपक्स काम है। बिरोध करना बिरोध लोग करते रहेंगा 2024 में दो त्याही बहुमत से इंडिया की सरकार बनेगी और दर्मोदी जी फिर देश के प्रधाल मंतरी बनेगा चलू भी हार में कुछ नहीं होने वाला हो लटते कुछ नहीं होने वाला एक छोटा सा सवाल है कि क्या 2023 में जाएगा फिर से अरे बाबा यह तो चुनावाय के हैं मामला लंबीत है जी चुनावाय का जो फैसला होगा सरमान होगा चली शुक्रिया सर थैंक यू